हमारे साथ मौजूद हैं धारियावाद से विधायक Thavarchand जी। अभी बजट भाषण के दौरान विधानसभा में इनकी तरफ से अपने क्षेत्र के कई मुद्दे उठाए गए और इनका साफ तौर पर कहना है कि जो वादे और दावे सरकार के द्वारा, प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा जो जनता से किए गए थे, उनमें से एक भी वादा पूरा नहीं किया गया, जनता को धोखा दिया गया है। जानेंगे इनसे और क्या कुछ इनकी जो समस्याएं हैं क्षेत्र की, वो किस प्रकार से आगे विधानसभा में उठाएंगे और जनता की जो ज़रूरत की जो चीज़ें हैं वो कैसे उन्हें प्रोवाइड करवाएंगे। थावर जी, जिस प्रकार से आपने विधानसभा का भी हमने आपका भाषण देखा, कई सारी चीज़ें हैं, छात्रवृत्ति का मामला हो या फिर जो खनन की वजह से जो जनता को वहाँ से हटाया जा रहा है या हटाया जाएगा, ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आपने विधानसभा में भी उठाई, क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले आपके चैनल को जोहार। बजट सत्र जारी हुआ था, उससे पहले हम लोगों ने कई काफ़ी तैयारी करी थी, सारे विभाग मंत्रियों सबसे लगाकर संपर्क भी किए थे। उम्मीद थी कि हमारे क्षेत्र की जनता का जो समस्या है पूरे क्षेत्र की, वो सरकार के समक्ष हम रखें। तो सरकार के समक्ष इसलिए रख रहे हैं कि जनता ने इन उम्मीदों के साथ में हमें भेजा है, दोनों ही पार्टी को नकार के। तो जब बजट आ रहा था तो हम बड़े उत्साहित थे, खुशी के मारे गए थे कि इस बार बजट में कुछ न कुछ क्षेत्र के लिए अच्छा होगा। लेकिन सरकारों ने मेरे को देखा, मेरी पार्टी को देखा, मेरे क्षेत्र की जनता को बिल्कुल नहीं देखा। दुश्मनियाँ निकाली हो जैसे बजट पूरा पढ़ा सुना। हम लोग ये इंतज़ार कर रहे थे कि हमारे क्षेत्र का नाम तो आए कम से कम, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। न ही हमको सड़कें मिली, न पानी की सौगातें मिली, न ही हमारे नौजवानों के भविष्य के सोचते हुए कॉलेजें मिली, न ही हमारे क्षेत्र की शिक्षा व्यवस्था को देखते हुए कोई स्कूलों के बारे में बजट दिया गया विशेष। तो उम्मीदों पे पानी फेरने वाला बजट था और भी बजट पूर्ण निराशाजनक था। इस बजट में पक्षपात बहुत हुआ, विपक्ष के लोगों के साथ साथ कांग्रेस या फिर निर्दलीय या फिर अन्य दलों के साथ में धोखा हुआ। जो कुटारगत ऐसा हुआ कि उन सबको कुछ भी नहीं दिया और BJP के लोगों को दिया। BJP के लोग कहेंगे बजट अच्छा है, बाकी के लोग कहेंगे बजट बुरा है। यही हाल हुआ है बजट के माध्यम से।
थावर जी, आप ऐसे क्षेत्र से आते हैं, मेवाड़ की धरती कही जाती है, राजा महाराजाओं के समय की भी अगर हम बात कर लें तो उस धरती के आदिवासियों ने उनका बखूबी साथ दिया है, वीर भूमि भी उस क्षेत्र को कहा जाता है। लेकिन आज जैसा कि आपसे चर्चा भी हुई थी कि बहुत ज़्यादा भी अगर पढ़ लिख के हम यहाँ पे पहुँचते हैं, उसके बाद भी समाज के लोग पीछे मुड़ के नहीं देखते, क्या इसकी बेसिक वजह आप मानते हैं?
आ, आप देख रहे हो जैसे बहुत सारे लोग पार्टियों के साथ में हैं तो उसी समाज के सर्टिफिकेट से आते हैं।
परंतु उनके टिकट का लालच हो या मंत्री बनने का लालच हो तो वो पीछे मुड़ के जनता को भूल जाते हैं। पर जनता को ये बात समझनी पड़ेगी कि पाँच साल हमारे बीच में कौन रहने वाला है, उसको देखना पड़ेगा। साथ में मेरी समाज में कई ऐसे लोग हैं जो अभी अपने पाँव पे खड़े हुए, पहले तो थे भी नहीं और अपने पाँव पे खड़े होकर अभी नौकरी लगे हैं। उनकी आर्थिक मजबूरियाँ भी रही होगी घर परिवार की तरफ से कि वो 10-15 साल तक तो उस लेवल पे आने के लिए भी उसे 10-15 साल का इंतज़ार करना पड़ता है, तब उस मजबूरी में वो वहाँ तक सोच नहीं पाते हैं। लेकिन मेरा मानना है कि कुछ लोगों को सोचना चाहिए कि हम जिस पद पे हैं हमारे समाज के सर्टिफिकेट से हैं, तो उस सर्टिफिकेट के माध्यम से हमने जो कष्ट देखा है, हमने जो दिन देखे हैं कि मेरे आने वाली पीढ़ी का कोई भाई वो संघर्ष करा है, उसका संघर्ष थोड़ा आसान हो जाए, तो पीछे मुड़ के उनके लिए भी सोचना चाहिए।
डीएनए विवाद काफ़ी सुर्खियों में रहा पिछले कुछ दिनों में और लगातार आपकी भी तरफ से, राजकुमार रोत जी की तरफ से, विपक्ष की तरफ से दिलावर जी को घेरा जा रहा है। इस विवाद पर आपका क्या कहना है?
सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि शिक्षा मंत्री का पद एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी वाला पद है और प्रदेश के अंदर शिक्षा की व्यवस्था कैसी होगी, आने वाले समय में शिक्षा के माध्यम से देश का भविष्य कैसा तय होगा, ये उस स्कूल के अंदर से तय होगा। तो शिक्षा मंत्री को बहुत बड़ा जिम्मेदारी वाला पद दिया है और वहाँ यहाँ प्रदेश के शिक्षा मंत्री ये कहते हैं कि ये आदिवासी इनके बाप की औलाद है कि नहीं, इनके डीएनए की जांच करनी चाहिए। कितनी ओछी और घटिया मानसिकता है, पूरे प्रदेश ही नहीं पूरे देश के आदिवासियों का अपमान है बहुत बड़ा। और इसके माध्यम से इस एक बात समझनी स्पष्ट है कि शिक्षा मंत्री बोल रहा है या फिर ये BJP की मानसिकता बोल रही है या आदिवासियों के प्रति उनकी मानसिकता क्या दर्शाती है, ये साफ जाहिर हो रहा है। वो शायद ये समझता हूँ मैं कि आदिवासी को आज भी वोट बैंक के नाम पर इस्तेमाल किया गया है। मूलभूत सुविधा तो वो करा नहीं पाए, लेकिन गालियाँ आज भी आदिवासी को दे रहे हैं। जहाँ तक शिक्षा मंत्री की बात करूँ तो शिक्षा मंत्री अपनी ओछी मानसिकता की से बाज भी नहीं आते। कभी वो नक्सलाइट भी कह लेते हैं, कभी आदिवासी के डीएनए जांच की बात करते हैं, तो कभी कहते हैं मैं खटीक हूँ, जांच से उल्टा लटका दूंगा, कभी क्या कहते हैं। रोज़ उनके बयान बदलते हैं, रोज़ उनके फैसले बदलते हैं। तो ऐसा लगता है मुझे कि या तो इनको सरकार इस्तीफा दे के हटवा दे या फिर इनकी मानसिकता की जांच कराई जाए कि इस तरह की ओसी मानसिकता रखने वाले शिक्षा मंत्री कैसे हो सकते हैं। और दूसरी बात, हम लोग सड़क पे लड़ रहे हैं, सदन में लड़ेंगे और जब तक शिक्षा मंत्री माफ़ी नहीं मांगते उस सदन के अंदर उनको बोलने भी नहीं देंगे।
अगर आदिवासी हिंदू नहीं है तो आदिवासी क्या है?
जी, आदिवासियों का धर्म कोड पहले पृथक था अंग्रेजों के समय में। 1931 की जनगणना में हम आदिवासी थे, उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना से पहले तक हम अन्य में थे और उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से हमारा धर्म कोड ख़त्म कर दिया गया। साथ में हम ये बताएंगे हमारे कुछ कानून हैं जो आ, हमको हिंदू से अलग बनाते हैं। सबसे पहले हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, जिसके अंदर आदिवासियों को तीन तलाक, एक तलाक हलाक की जरूरत नहीं पड़ती। हमारी पारंपरिक व्यवस्था है, उसके अंदर हम सेड़ा फाड़ प्रथा कहते हैं। साथ में हमारी जो अलग होते पति पत्नी तो पत्नी भी कहीं पे भी जाके रह के अपना घर बसा सकती है और आदमी भी एक से दो शादियाँ अधिक कर सकता है, कितनी भी कर सकता है, लेकिन ये हिंदू में नहीं होता है। दूसरा, भरण पोषण का अधिनियम हम पर लागू नहीं होता, उत्तराधिकार अधिनियम हम पर लागू नहीं होता, तो फिर हम हिंदू कैसे हुए? फिर हमारे क्षेत्र के अंदर इस, इस सामान्य कानून भी लागू नहीं होते, फिर हम हिंदू कैसे हुए? हमारी बोली, भाषा, परंपरा, रीति रिवाज, संस्कृति, पुरखाई व्यवस्थाएं वो उनसे भी अलग होती है हम हमें। फिर उसके बाद में हम कैसे बना सकते हैं? हमारी इस परंपराओं के साथ साथ में हम बताना चाहेंगे, हम विवाह विवाह पद्धति की बात करें तो हम लोग जो फेरे लेते हैं शादी में तो हम राइट लेते हैं, हाँ हाँ नहीं एंटी क्लॉकवाइज, तो हम राइट लेते हैं। और जो यहाँ पर हिंदू विवाह है इनके अंदर लेफ्ट लेते हैं। तो हम राइट का मतलब ये हम प्रकृति से जुड़े हैं। आपने इस पृथ्वी को देखा, साइंस पढ़ा, वो पृथ्वी भी ऐसे घूमती है। आपने एटम्स पढ़ा, आपने सारी चीज़ें पढ़ी, उसके अंदर भी पृथ्वी के साथ में सारी चीज़ें प्रकृति राइट ही सर्कल करती है। साथ में आपने पानी देखा, पानी के अंदर भंवर देखा, वो भी राइट है। आपने कोई बेल ऊपर चढ़ते हुए देखा, वो भी राइट है। आपने कोई जानवर जो है नीचे उतरता है तो वो भी राइट सर्कल करता है। आपने हवा का जो तूफान आता है वो भी राइट सर्कल करता है। तो ये सारी तमाम चीज़ें गवाह हैं कि हम प्रकृति से जुड़े हुए हैं, हमारी संस्कृति अलग है, तो हम लोगों को थोपा गया है। हमारी पुरखाई व्यवस्था है, हम हमारे पूर्वजों को पूजते हैं। हमारे देवी देवताओं में हमारे कुल गोत्र की देवी और कुल गोत्र के देवता हैं। हम पेड़ों को एक कुल के वृक्ष भी मांगते हैं। तो हम लोग नदियों को पूजते हैं, पहाड़ों को पूजते हैं, हम उनके नाम कर रखे हैं। तो हमारी पूरी व्यवस्था अलग है, इसको ज़बरदस्त हमको शामिल किया जा रहा है।
भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार है, दस साल हो गए, अब ये तीसरा टर्म है। उससे पहले कांग्रेस की दस साल की सरकार रही और सरकारें आई सरकारें गईं। करीब डेढ़ सौ साल के आसपास हमें आज़ाद हुए हमें समय हो चुका है, लेकिन क्या इतने सालों में भले कोई सी भी पार्टी सत्ता में रही, आप लोगों का विकास क्यों नहीं हुआ? क्या बेसिक कारण रहे?
आ, सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि सरकारें आई सरकारें गई, हम आदिवासी में शिक्षा का सबसे बड़ा अभाव था। हमें सबसे पहले तो राजनीति को समझ नहीं पाए कि इसका महत्व क्या है हमारे लिए, कि राजनीति में जाने के बाद में लोग हमारे लिए क्या बदलाव ला सकते हैं। तो जिसको खड़ा कर दिया, चाहे वो BJP के नाम पर गधा खड़ा कर दो तो भी लोगों ने वोट दे दिए, चाहे कांग्रेस के नाम पर, कभी कांग्रेस आई कभी BJP आई और आती गई। हम लोगों के साथ में धीरे धीरे आर्थिक रूप से शोषण किया, सामाजिक रूप से किया, हमारे सांस्कृतिक रूप से किया, शैक्षणिक रूप से किया, और दोनों ही सरकारों ने मिलकर धीरे धीरे हमको हाशिए की ओर धकेल दिया। और फिर विकास के नाम पर विनाश हुआ। आदिवासी की ज़िंदगी वो सस्ती समझते हैं वो लोग। आज भी आदिवासी अंचल के अंदर ऐसे कई गांव मिलेंगे जहां पर मूलभूत सुविधाएं नजर नहीं आएगी, उनको पता ही नहीं कि देश आज़ाद है।
ये स्थिति है आज भी जहाँ पर पानी की सुविधा नहीं है, नेटवर्क नहीं है, आज भी सड़कें नहीं हैं, अस्पताल और छोटी मोटी चीज़ें बना रखी होगी तो उन जंगलों के अंदर उन लोग जो पढ़ाते हैं या फिर हॉस्पिटल में जाते हैं उनको पता है कौन चेक करने आएगा, तो जाते हैं या नहीं जाते कोई लेना देना नहीं, भवन है या नहीं है कोई लेना देना नहीं। इन स्थितियों से जूझ रहा है। इतना पलायन होता है हर बार मजदूरी के लिए बाहर कि सेवेंटी परसेंट अस्सी परसेंट रोजगार के लिए मेरे जैसा नौजवान बाहर जाता है। तो सरकारें क्यों नहीं सोच सकती इनके बारे में? इनको वोट बैंक के लिए सिर्फ इस्तेमाल किया, विकास के नाम पर हज़ारों का बजट दिया, लेकिन वही जो ऊपर से टपकते टपकते नीचे आए तब तक ख़त्म कर दिया उन लोगों ने। ऐसा रहा है हमेशा। फिर विकास की बात करो आप, विकसित भारत की बात करो, ये विकसित भारत बड़े लोगों के लिए है, ये विकसित भारत जो उद्योगपति है उनके लिए है, ये अंबानी अडानी जैसे लोगों के लिए है विकसित भारत। हम आदिवासियों के लिए कहाँ विकसित भारत? आदिवासियों के लिए विकसित भारत तब होगा जब आदिवासियों के स्कूलों में व्यवस्था सही होगी। आदिवासियों के लिए विकसित भारत तब होगा जब आदिवासियों के यहाँ पर स्वास्थ्य की व्यवस्था सही होगी। विकसित भारत तब होगा जब आदिवासियों के वहाँ पर सड़कों की व्यवस्था सही होगी। विकसित भारत तब होगा जब आदिवासियों के साथ में अन्याय होना खत्म हो जाएगा। जब आज ये हालात है, पाँच जनवरी 2011 कैलाश बनाम महाराष्ट्र सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, मार्कंड काटजू के द्वारा ये जजमेंट दिया गया था कि इस देश का मूल मालिक आदिवासी है और इस देश के अंदर धर्मपुरी आदिवासी है जो सारे धर्म नहीं बने थे उससे पहले का वो है। तो उस आदिवासी के हालात यह है कि मालिक से मजदूर कब बन गया, क्योंकि सरकारें विकास के नाम पर विनाश करती गई और सरकारों ने आदिवासियों के साथ में हो रही हिंसा के बारे में कभी बताया नहीं। आप मणिपुर को उठा के देख लो, वहाँ के आदिवासियों के हालात क्या हैं। बहन बेटी को नग्न करके सड़कों पे घुमाया जा रहा है। राजस्थान के में कह रहे हैं कि एक पेड़ माँ के नाम, तो हसदेव अभ्यारण्य राजस्थान के नाम कर दिया। पूरा अभ्यारण्य बना, जहाँ के लोगों को विस्थापित कर दिया। आज उनके रहने का ठिकाना नहीं है, खाने का ठिकाना नहीं है, और वहाँ पे कोयले के नाम पर करोड़ों की ज़मीनें अडानी को दे रखी है और वहाँ इस स्थिति में गुजर रहे हैं लोग। वहाँ हाथियों का घर कहा जाता था उसको, आज हाथी गाँव में घूमते हैं, किसी के साथ में कोई भी घटना होती रहती है। साथ में स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया, बहुत बड़ा अच्छा था। सरदार वल्लभ भाई पटेल के हम सम्मान करते हैं, पहले उप प्रधानमंत्री रहे, पूरे देश को एक करने का काम किया। लेकिन इसका मतलब ये है कि आदिवासियों के लिए कोई कीमत नहीं है क्या? उन्होंने देश को एक करने का काम किया और BJP ने उनके नाम पर आदिवासी को विस्थापित किया। 1200 से ज़्यादा गाँवों को विस्थापित हुआ। वो आदिवासी कहाँ है, किस हालात में रह रहा है, वो भी तो इंसान है कि नहीं है, ये तक सरकारें नहीं सोचती। फिर उसके बाद में आप खनन के नाम पर हो, डैम के नाम पर हो, किसी भी नाम पर हो, उनको विकास के नाम पर विनाश ही करता है। तो हमारे साथ में पांचवी और छठी अनुसूची जो संविधान के अंदर दे रखी है चौदह में से, वो दोनों अनुसूची सिर्फ और सिर्फ आदिवासियों के लिए है।
और आदिवासियों की पांचवी छठी अनुसूची को पूर्ण रूप से ताक पे रख के संविधान को तोड़ मरोड़ कर यहाँ पर खनन करे जाते हैं अवैध रूप से, वहाँ पर आदिवासी को विस्थापित करते हैं अवैध रूप से, वहाँ पर छोटे मोटे का, का, कार्य में बाधा उत्पन्न में या फिर छोटे मोटे भाई परिवार की लड़ाई में उनको जेलों में ठूसा जाता है। तो इसका मतलब हम लोग ये कह सकते हैं कि भाजपा भी पूरी पूरी तरीके से संविधान विरोधी है। जो आज तक दोनों ही सरकारें विरोधी है, ये तो दिखावा करती है, दोनों सरकारें अगर विरोधी नहीं होती तो पांचवी अनुसूची धरातल पे हमारे लागू होती, उनकी पालना होती, सिर्फ राज्यपाल के आदेश चलते, न राज्यसभा न विधानसभा न लोकसभा, सबसे बड़ी हमारी ग्राम सभा आर्टिकल दो सौ चौवालीस एक तेरह तीन क, इन पेरा के तहत हमारे वहाँ पे ग्राम सभा का प्रावधान है। ग्राम सभाओं को पावर है, शक्तियाँ हैं, और ग्राम सभा के बिना परमिशन से हमारे गांव के अंदर कलेक्टर तक नहीं आ सकता। छोटे मोटे सामान्य कानून की बात ही अलग है। तब फिर हमारे छोटी छोटी बात पर एक सौ इक्यावन की धारा तक के मामले हो तो जेलों में ठूस देते हैं, तो फिर कहाँ का संविधान हमारे वहाँ पे लागू हो रहा है, ये मैं आपके माध्यम से बता रहा हूँ।
एक आखिरी सवाल, आपने छात्रवृत्ति की का भी मुद्दा आपने उठाया, फिर आपने कहा कि अभी भूवैज्ञानिक सर्वे में आपके उस क्षेत्र में सोने की खदान होने का पता पड़ा है, और जैसा कि आपने कहा कि बिना हमारी परमिशन के वहाँ से एक कंकड़ तक कोई नहीं ले जा सकता, इन दोनों सवालों पे आपका क्या जवाब?
सबसे पहले छात्रवृत्ति की बात करूँ तो छात्रवृत्ति हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए ज़रूरी है, हम लोग आर्थिक रूप से सक्षम नहीं हैं। हमारे घर में अगर कोई कमाने जाता है तो दो वक्त की रोटी के लिए दो सौ कमाता है, सौ भी नहीं बचा पाता है। उसके बाद में अगर उसके बच्चे पढ़ते हैं तो ये निर्भर करता है कि सरकारें हमको कितनी रियायत दे रही हैं। दूसरी बात, वहाँ पर कॉलेज गवर्नमेंट की तरफ से है नहीं, इक्की दुक्की है तो तीस अस्सी सीटें हैं, चालीस सीटें हैं, ऐसा है। हर साल चार से पाँच हज़ार स्टूडेंट पास होते हैं, तो उनके लिए कॉलेजों की क्या व्यवस्था है? तब वो प्राइवेट कॉलेजों की तरफ रुख करते हैं। वहाँ पर मोटी फीस होती है, मोटी फीस में हम लोगों से हज़ारों वसूले जाते हैं, तब हम लोगों के पास हज़ार जेब में नहीं रहता है तो हज़ारों कहाँ से लाएंगे। ऐसे वक्त में हमारे परिवार के लोग ये उम्मीद रखते हैं कि हमारा बच्चा पढ़ेगा, नौकरी लगेगा, तो रिस्क लेते हैं। कभी खेती खेती बाड़ी को नीलाम करते हैं, तो कभी हमारे खेत गहने गिरवे रखते हैं माँ बहन के, तो कभी हमारे साथ ये परिस्थिति आती है कि इधर ब्याज में पैसा लाते हैं, लेकिन समय पे छात्रवृत्ति नहीं आती है, तो हमारे वहाँ के लोगों का या तो ज़मीनें नीलाम हो सकती हैं, या गहने डूब सकते हैं, या फिर ब्याज में लाए कर्जदार हो सकते हैं। तो कई बार पढ़ाई छोड़ देनी पड़ती है और उस फीस के लिए हमको बम्बई अहमदाबाद तक मजदूरी करनी पड़ती है, पैसा इकट्ठा करना पड़ता है, फिर वापस आओ, फिर पैसा इकट्ठा करो। ये बहुत बड़ी पीड़ा है और ये अनुसूचित क्षेत्र की बात कर रहा हूँ, लेकिन पूरे प्रदेश की पीड़ा है। पूरे प्रदेश के नौजवान इसी आशा उम्मीद के साथ रहता है कि स्कॉलरशिप के माध्यम से हमें राहत मिलेगी और ब्याज में पैसे भी इसलिए लाते हैं। तो अगर नहीं मिलती है तो हमारे कई मायनों में हमारा भविष्य खराब होता है। बहुत सारे लड़के पढ़ाई छोड़ देते हैं, बहनें पढ़ाई छोड़ देती है। इस मजबूरी में बहुत सारों के साथ में ये बहुत बड़ा नुकसान होता है। मैंने यहाँ पर इस सरकार से पक्ष और विपक्ष के दोनों को कहा कि आप दोनों इस पर समाधान की बात कीजिए।
और उम्मीद है समाधान हो, नहीं होगा तो छाती ठोक कर फिर से वही बात करेंगे सदन में, नौजवानों के भविष्य में। मैं फिर बताना चाहूँगा सोने की खदान की जो बात है, भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण हुआ था, उसके अंदर बांसवाड़ा के घाटोल में भूकिया और जगपुरा, वहाँ पर सोने की खदान है, उसके नीलामी टेंडर भी हो चुके हैं। साथ में मेरी विधानसभा के अंदर अमलवा, राटड़ी, डगोचा, इन गांवों के अंदर भी सोना पाया गया है, ये बात बता रहे हैं। और ये बता रहे हैं डूंगरपुर बांसवाड़ा में अपार सोना है। तो पहली चीज़ तो ये है कि पांचवी अनुसूची के अनुसार दो सौ चौवालीस एक और तेरह तीन का के तहत हमारी ज़मीन में, हमारे गांव में हमारा राज, ये ये नारा है और एक शब्द है। साथ में संविधान में स्पष्ट लिखा हुआ है कि आदिवासियों की ज़मीनें न सरकार की हो सकती, न केंद्र की, न राज्य की। दूसरी बात, ग्राम सभा की बिना अनुमति के कोई अंदर नहीं आ सकता। तीसरा, हम लोगों की ज़मीन के मालिक हम खुद हैं, यहाँ तक हमारी ज़मीन दूसरे खाते तक नहीं हो सकती, और ये तो आज भी है, खाते नहीं हो सकती, फिर सरकारी के खाते कैसे हो सकती, सरकार नीलाम की टेंडर कैसे जारी कर सकती। तो फिर सरकारों ने इस तरीके से हमारे साथ जबरन धोखा करके अगर करना चाहती है तो हम भी ये बताना चाहते हैं, अगर कानून से लड़ने के लिए तैयार है तो हम कानून से लड़ने के लिए तैयार हैं, लाठी से लड़ने के लिए तैयार है तो हम लाठी से भी लड़ने के लिए तैयार हैं। और हम लोग ये हमारे विधानसभा में तो हमें ठान रखा है कि एक कंकड़ भी सरकार को उठाने नहीं देंगे।
ये थे हमारे साथ धरियावाद से विधायक Thavarchand जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि सदियों से आदिवासियों के साथ में धोखा होते हुए है, जबकि सुप्रीम कोर्ट तक बोल चुका है कि धरती के असली मालिक आदिवासी हैं, तो फिर आखिर कैसे एक मालिक नौकर बन गया। और आदिवासियों के साथ में विकास तो हुआ नहीं है, बल्कि उनका विनाश जरूर हुआ है। और अगर आज भी इनकी अपने समाज के लोगों से भी अपील है, करीब 16 करोड़ के आसपास पूरे भारतवर्ष में आदिवासी लोग हैं, इनकी अपने समाज से भी अपील है कि सभी आदिवासी साथ आएँ, वरना इसी प्रकार से सरकारों से हम धोखे खाते जाएंगे। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।